Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. हम लोग कर रहे हैं राजस्थान का इतिहास, जिसमें फर्स्ट चैप्टर में ही आज हम करेंगे रणथंभौर के चौहान वंश और इस वंश के प्रतापी शासक। इसके बाद जालोर के चौहान वंश आज हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे हम पहले भी कर चुके हैं इन वंश से संबंधित, क्योंकि हमने सिक्स से टेंथ तक की rbse की पहले ही कंप्लीट कर ली थी। राजस्थान का इतिहास जो है वो हम अलग से कर रहे हैं। रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक किसे माना जाता है? रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक किसे माना जाता है? तो यहाँ आंसर रहेगा गोविंद राज को। गोविंद राज ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में रणथंभौर में चौहानों की नींव रखते हैं। ये पृथ्वीराज तृतीय इनके पुत्र हैं, जो आपको पता है लास्ट वीडियो में हमने पृथ्वीराज तृतीय और मोहम्मद गौरी के बीच में जो तराइन का युद्ध हुआ था उसके बारे में बात की थी, तो उन्हीं के पुत्र हैं गोविंद राज। तो गोविंद राज ने रणथंभौर में चौहान वंश की नींव रखी। रणथंभौर के किस चौहान नरेश ने नासिरुद्दीन की सेना को रणथंभौर नहीं जीतने दिया? इसका सही आंसर है जैत्र सिंह। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 33, रणथंभौर के किस शासक का संघर्ष दिल्ली के इल्तुतमिश से हुआ था? रणथंभौर के किस शासक का संघर्ष दिल्ली के इल्तुतमिश से हुआ था? तो इसका आंसर जो है वो है वीर नारायण। अब वीर नारायण कौन थे ये भी आपको पता होना चाहिए कि जो रणथंभौर के चौहान वंश के संस्थापक गोविंद राज थे, उनकी उत्तराधिकारी थे वाल्लड़, प्रहलाद और वीर नारायण, तीन थे, जिसमें से वीर नारायण जो थे इनका संघर्ष होता है दिल्ली के इल्तुतमिश से। नेक्स्ट है क्वेश्चन 34, रणथंभौर के किस शासक ने मेवाड़ के शासक समर सिंह को पराजित किया था? तो वो रणथंभौर के कौन से शासक थे जिन्होंने मेवाड़ के समर सिंह को पराजित किया था? तो यहाँ जो आंसर है वो रहेगा हमीर चौहान। ठीक है, हमीर चौहान जो कि बहुत प्रतापी शासक थे, इन्होंने आबू, काठियावाड़, पुष्कर, चंपा, धार इन सभी राज्यों को जीता था और मेवाड़ के शासक जो समर सिंह थे इनको भी परास्त किया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 35, बारह सौ इक्यानवे में जब जलालुद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था तब रणथंभौर के किस चौहान शासक ने उसे पराजित किया था? तो ये क्वेश्चन जो है इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि जलालुद्दीन खिलजी और रणथंभौर के किस शासक के बीच बारह सौ इक्यानवे में युद्ध होता है, तो वह है हमीर चौहान। ठीक है, बारह सौ इक्यानवे में हमीर चौहान थे उस वक्त रणथंभौर के चौहान शासक, और जलालुद्दीन खिलजी ने बारह सौ इक्यानवे में आक्रमण किया था।
हमीर चौहान के अलाउद्दीन के किस विद्रोहियों को शरण दी जिससे अलाउद्दीन नाराज हुआ? तो ये स्टोरी जो है वो हमने चैप्टर में बहुत अच्छे से देखी थी कि अलाउद्दीन खिलजी के दो विद्रोही थे, वो हमीर चौहान के यहाँ आकर शरण लेते हैं रणथंभौर में, जिससे अलाउद्दीन खिलजी नाराज हो जाता है। वो दो थे मोहम्मद शाह और केहबू। मोहम्मद शाह और केहबू, जिनको हमीर चौहान ने शरण दी थी। प्रथम बार अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर कब आक्रमण किया था? तो इसका सही आंसर है बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। देखिए, जलालुद्दीन खिलजी, जो अलाउद्दीन खिलजी के चाचा थे, तो उन्होंने आक्रमण बारह सौ इक्यानवे में किया था, उन्हें सफलता नहीं मिली। अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण पहली बार किया बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। प्रथम बार रणथंभौर हारने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने दोबारा रणथंभौर पर आक्रमण किया, तो वो कब किया? दोबारा से आक्रमण करता है वो 1301 ईस्वी में। तो सीक्वेंस थोड़ा याद रखना है आपको, बारह सौ इक्यानवे में जलालुद्दीन खिलजी ने किया था, बारह सौ निन्यानवे में पहली बार रणथंभौर पर आक्रमण अलाउद्दीन खिलजी करता है, उसके बाद हारने के बाद वो 1301 ईस्वी में करता है। अपने किन सेनापतियों के विश्वासघात के कारण हमीर चौहान की हार हुई? तो यहाँ पर रणथंभौर में जो विद्रोही थे या विश्वासघाती जो थे वो थे रणमल और रतिपाल। ऐसे याद रख सकते हैं, र से रणथंभौर और रा से ही दोनों विद्रोही विश्वासघातियों के नाम रणमल और रतिपाल, ठीक है। इन दोनों ने अलाउद्दीन खिलजी की सहायता की, जिससे कि हमीर चौहान पराजित हुए। हमीर महाकाव्य ग्रंथ के रचनाकार कौन है? अब देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमीर महाकाव्य ग्रंथ के रचनाकार कौन है? तो ये है नयन चंद सूरी। नयन चंद सूरी द्वारा हमीर महाकाव्य ग्रंथ रचित है। हमीर रासो के रचनाकार कौन है? हमीर रासो के रचनाकार कौन है? तो वो है जोधराज। हमीर रासो के रचनाकार हैं जोधराज। अगला देखिए, हमीर हट के रचनाकार कौन है? तो हमीर हट के रचनाकार हैं चंद्रशेखर, ठीक है। हमीर हट के रचनाकार कौन है? चंद्रशेखर। तो तीनों ही नाम आप याद रखिएगा। हमीर हट के रचनाकार हैं चंद्रशेखर, हमीर रासो के रचनाकार हैं जोधराज, हमीर महाकाव्य के रचनाकार हैं नयनचंद सूरी। नेक्स्ट देखिए 43 क्वेश्चन, जालोर के चौहानों का संस्थापक माना जाता है। तो हमने रणथंभौर के चौहान में इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चन कर लिए। अब देखिए जालोर के चौहानों का संस्थापक माना जाता है, कौन माना जाता है? कीर्तिपाल चौहान। जालोर के चौहानों का संस्थापक कीर्तिपाल चौहान को माना जाता है। कीर्तिपाल ने जालोर में चौहान वंश की नींव कब रखी? तो जालोर में चौहान वंश की नींव 1181 में कीर्तिपाल चौहान ने रखी।
और रणथंभौर में कौन थे? हमीर चौहान। जालोर के चौहानों में सर्वाधिक शक्तिशाली शासक कौन था? तो यहाँ पर शक्तिशाली शासक थे कानड़देव। एक तो ये याद रखना है कि कौन सा संस्थापक जो है वो कहाँ का है, दूसरा वहाँ का सबसे प्रतापी शासक। ये दो नाम जो है वो आपको याद रखने हैं सभी वंश में से। तो जालोर के चौहानों में सर्वाधिक शक्तिशाली शासक कानड़देव और जालोर के जो संस्थापक हैं वो कौन है? कीर्तिपाल। जालोर पर आक्रमण करने के लिए अलाउद्दीन ने सेनापति एन उल मुल्क मुल्तानी के नेतृत्व में सेना कब भेजी? तो यहाँ 1305 ईस्वी में सेना भेजी अलाउद्दीन खिलजी ने एन उल मुल्क मुल्तानी के नेतृत्व में। अलाउद्दीन ने सिवाना दुर्ग पर आक्रमण करके अधिकार कब किया? अलाउद्दीन ने सिवाना दुर्ग पर आक्रमण कर अधिकार कब किया? तो आंसर है 1308 ईस्वी में। सिवाना दुर्ग के बारे में तो आप जानते ही हैं कि ये जालोर की की है, जालोर की कुंजी है कि अगर जालोर दुर्ग को जीतना है तो सबसे पहले सिवाना दुर्ग को जीतना होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 48, अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर पर आक्रमण कब किया? तो 1311 ईस्वी में जालोर पर आक्रमण किया और 1308 ईस्वी में किया था सिवाना पर। अगला है 49 क्वेश्चन, अलाउद्दीन ने सिवाना दुर्ग पर अधिकार करके उसका नाम क्या रखा? तो अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना दुर्ग का नाम रखा खेराबाद। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा आप सही करना, इसका नाम है खेराबाद। सिवाना दुर्ग का नाम बदल कर रखा खेराबाद। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन ने जालोर पर अधिकार कर उसका नाम क्या रखा? तो सिवाना का नाम क्या रखा बदलकर? खेराबाद। और जालोर दुर्ग का नाम रखा जलालाबाद। ठीक है, याद रह जाएगा, जालोर से जलालाबाद। कानड़ देव की हार का मुख्य कारण क्या था? कानड़ देव प्रतापी शासक थे जालोर के, फिर भी वो पराजित हुए थे। इसका मुख्य कारण जो था वो यहाँ पर भी वही था, विश्वासघाती दहिया बीका सरदार जो था उसने क्या किया था? विश्वासघात किया था। अलाउद्दीन खिलजी से वो मिल गया था, जिससे कि कानड़ देव पराजित हुआ था। अलाउद्दीन ने सिवाना पर अधिकार करने के बाद उसका प्रतिनिधि किसे सौंपा? तो सिवाना पर अधिकार किया अलाउद्दीन खिलजी ने, उसका नाम खेराबाद रखा और जमालुद्दीन गुर्ग को उसका प्रतिनिधि सौंपा। तो हमने आज रणथंभौर के चौहान और जालोर के चौहान आज कंप्लीट कर लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.